आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम खबरें। पीएम मोदी कहते हैं ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, बाबूलाल मरांडी का तंज। शाह की रैली में 4000 पुलिसकर्मियों की तैनाती। 2024 के लोकसभा चुनाव में आजमगढ़ से ताल ठोकेंगे शिवपाल यादव। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। विपक्षी एकता पर बाबूलाल मरांडी का तंज, बोले पीएम मोदी कहते हैं न खाऊंगा न खाने दूंगा, इसलिए उन्हें अपनी कुर्सी। जी हाँ, लोकसभा चुनाव को लेकर एकजुट हो रहे विपक्षी पर झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी के जमकर हमला बोला है। जी हाँ, दरअसल खास बातचीत में बाबूलाल मरांडी ने नीतीश कुमार द्वारा बुलाई गई बैठक को लेकर कहा है कि विपक्षी बैठक करे, उठ-, उठापटक करते रहे, क्योंकि वही बैठक कर रहे हैं जो परिवारवाद का करता धरता है। दरअसल विपक्षी को संकट दिख रहा है, क्योंकि पीएम मोदी कहते हैं ना खाऊंगा ना खाने दूंगा और वंशवाद को भी खत्म करेंगे। जी हाँ, उसे में जब उन लोगों को अपनी कुर्सी खतरे में दिख रही है तो वो इकट्ठा हो रहे हैं। वहीं विपक्षी एकजुटता में दिल्ली सीएम अरविंद केजरीवाल की भागीदारी को लेकर पूछे गए सवाल पर बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि केजरीवाल शामिल हो रहे हैं क्योंकि उनके दो मंत्री जेल में हैं। सत्येंद्र जैन तो एक साल से ऊपर हो गया, अभी बाहर नहीं आए हैं। साथ ही में उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया भी जेल में है। तो ऐसे में बाबूलाल का परिवार, केजरीवाल, शिबू सोरेन का परिवार, ये सब अपनी राजनीति को बचाने के लिए हो रहा है। वही कॉमन सिविल कोड पर बीजेपी नेता ने कही कि ये होना ही चाहिए। जी हाँ, बांग्लादेशी घुसपैठ पर क्या बोले बाबूलाल मरांडी। बा-, बांग्लादेश घुसपैठ को लेकर बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि यहाँ की डेमोग्राफी बहुत बदली है, सरकार जमीनों पर लोगों को गलत तरीके से बसाया जा रहा है। एक मैं इसी को लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगा क्योंकि मेरे पास सबूत है। वही बीजेपी के तैयारी को लेकर उन्होंने कहा है कि बीजेपी हर समय तैयार करते रहती है, इस बार भी 2024 का चुनाव बीजेपी ही जीतेगी। वहीं इससे पहले बाबूलाल मरांडी ने कहा था कि पाकुड़ और साहिबगंज में एक बहुत गंभीर हालत है, स्थिति चिंताजनक है, डेमोग्राफी बदलाव में आदिवासियों का अस्तित्व खतरे में है। बांग्लादेश घुसपैठियों से संतानत परगना के पूरे इलाकों को अपने जल में ले लिया है। शाह की रैली में 4000 पुलिसकर्मी की तैनाती, 36 डीसीपी, 28 आईपीएस अधिकारी समेत एडीजीपी भी रख रहे नजर। जी हाँ, लोकसभा चुनाव को लेकर सरगर्मियां लगातार तेज होती नजर आ रही है। वहीं बीजेपी भी किसी राज्य में कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती है। भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी अभी से चुनाव प्रचार में बड़े जोर शोर से लगी हुई है। आज केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह दो रैलियां करने वाले हैं। पहली रैली पंजाब के गुरुदासपुर में तो दूसरी रैली हरियाणा, हरियाणा के सिरसा में होने वाली है। जी हाँ, इन रैलियों को सफल बनाने के लिए बीजेपी ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। गुरदासपुर की दाना मंडी में होने वाली इस रैली में केंद्र सरकार की 9 साल की उपलब्धियां गिनवाने वाले हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह रैली को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। जी हाँ, कई अन्य जिलों की पुलिस फोर्स को यहां बुलाया गया है। चप्पे चप्पे पर पुलिस के जवानों को खड़ा किया गया है। बम निरोधक दस्ते से लेकर डॉग स्क्वाड की टीमों को भी यहां तैनात किया गया है। कौमी इंसाफ मोर्चा के नेता हिरासत में। जी हाँ, गुरदासपुर की हो रही केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की रैली को लेकर कौमी इंसाफ मोर्चा के नेताओं समेत कई कार्यकर्ताओं को हिरासत में ले लिया गया है। आपको बता दें कि बंदी सिखों की तुरंत रिहाई को श्री गुरु ग्रंथ साहिब की बेअदबी के मुद्दे पर कौमी इंसाफ मोर्चा शाह की रैली में प्रदर्शन करने की चेतावनी दी है। इसको लेकर पोस्टर भी बांटे गए हैं, जिसके बाद शनिवार को ही कौमी इंसाफ मोर्चा संयुक्त अकाली दल के अध्यक्ष भाई गुरदीप सिंह बठिंडा को हिरासत में ले लिया गया था। जी हाँ, बीजेपी में शामिल हो गए अन्य पार्टियों के नेता। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो गृह मंत्री अमित शाह की गुर-, गुरदासपुर रैली के दौरान कई दूसरे दलों के नेता बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। शहर में इसको लेकर चर्चाएं जोरों पर है। इससे सियासी समीकरण प्रभावित होने वाले हैं। 2024 से लोकसभा चुनाव में आजमगढ़ से ताल ठोकेंगे शिवपाल यादव, सपा नेता ने दिए फ्यूचर प्लान का संकेत। जी हाँ, समाजवादी पार्टी यानी सपा के राष्ट्रीय महासचिव शिवपाल सिंह यादव के सियासी भविष्य को लेकर यूपी के सियासी गलियारों में एक बार फिर चर्चाएं तेज हो गई है। दरअसल शिवपाल ने ऐसे संकेत दिए हैं कि 2024 के लोकसभा चुनाव में ये आजमगढ़ से मैदान में उतर सकते हैं। इस बीच वो भाजपा पर भी हमलावर नजर आए हैं। शनिवार यानी 17 जून को उन्होंने बिजली कटौती को लेकर सरकार पर निशाना साधा था। आज रविवार को उन्होंने किसानों के मुद्दे पर सरकार को पूरी तरह नाकाम करार दिया है। शिवपाल ने ट्वीट करते हुए लिखा कि किसानों के मुद्दे पर ये तथाकथित ट्रिपल इंजन की सरकार फेल है। नहरों में पानी नहीं है, ट्यूबवेल चलाने के लिए बिजली नहीं है और बाकी बची कसर नीलगाय व सांड पूरी कर रहे हैं। जी हाँ, ट्रिपल इंजन मतलब विफल सरकार। इससे पहले शुक्रवार को शिवपाल आजमगढ़ गए थे। वहां उन्होंने भाजपा की केंद्र सरकार के 9 वर्ष की उपलब्धियों पर तंज कसते हुए कहा था कि सरकार बिजली, पानी, बढ़ती महंगाई और रोजगार में नाकाम है। इस बार चुनाव में सपा 80 सीटों पर उम्मीदवार उतारेगी। आजमगढ़ लोकसभा से भी प्रत्याशी का जल्द ही ऐलान होगा। क्या शिवपाल खुद आजमगढ़ से मैदान में उतरेंगे? इस सवाल पर उन्होंने कहा कि जो पार्टी कहेगी उसका पालन करेंगे। बहुत पार्टी जल्द प्रत्याशी फाइनल कर देगी। शिवपाल यादव ने शुक्रवार को रानी की सराय इलाके के अंतर्गत को आने वाले चढ़ाई गांव पहुंचकर कुछ दिनों पहले छत्तीसगढ़ के दंतेवाड़ा में तैनात सीआरपीएफ जवान परविंद यादव के निधन पर शोक प्रकट किया था। जी हाँ, वह महारगंज, महाराजगंज में संत कंवल दास की पुण्यतिथि के कार्यक्रम में भी पहुंचे थे। इस दौरान उन्होंने जवान को शहीद का दर्जा प्रदान करने की मांग की है। इसी तरह की दिन भर की तमाम खबरों से फिर कराएंगे आपका रूबरू। तब तक के देखते रहिए एमएनएस न्यूज नेटवर्क। मेरे साथ यानी अर्शी अंसारी के साथ। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।